जय जीवदानी। Beauty with Astrology की फाउंडर मैं kaamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर साप्ताहिक राशि भविष्य लेकर हाजिर हूँ। ये साप्ताहिक राशि भविष्य तारीख 10 may 2020 से लेकर तारीख 17 may 2020 तक का है। इससे पहले कि मैं इस सप्ताह का ब्यौरा दूं, आप सबसे निवेदन है कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये channel YouTube slash Beauty with Astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होके ऊपर बेल बटन आएगा, उसे क्लिक करने पर हमारे इस चैनल की सारी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंचती रहेंगी। अब बात करें हम मई महीने की। सबसे पहले इस महीने में ग्रहों की बहुत बड़ी उलाढाल हो रही है और हो चुकी भी है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि 4 तारीख को मंगल कुंभ में प्रवेश कर गए हैं, 9 तारीख को बुध वृषभ में प्रवेश कर चुके हैं और अब आगे शनि वक्री हो जाएंगे 11 तारीख को, 13 तारीख को शुक्र वक्री हो जाएंगे, बुध उदित हो जाएंगे, 14 तारीख को गुरु वक्री हो जाएंगे, सूर्य वृषभ में चले जाएंगे और इसके साथ अच्छी घटना भी होगी कि 24 तारीख को बुध मिथुन में प्रवेश कर जाएंगे। तो इस महीने में बहुत सारी ग्रहों की उलाढाल होनी है और कुछ ग्रहों की हो भी चुकी है। आइए जानते हैं हम इस सप्ताह में क्या उलाढाल हो रही है। तारीख 10 मई को संकष्टी चतुर्थी है। चंद्रोदय रात्रि दस बज के चौदह मिनट पर होंगे। आप अपना व्रत खोल सकते हैं। 11 तारीख को सूर्य कृतिका नक्षत्र में सुबह छह बज के इक्कीस मिनट पर प्रवेश कर जाएंगे, जो आप सभी के लिए अच्छी खबर है। अभी तक सूर्य भरणी नक्षत्र में थे, शुक्र के नक्षत्र में थे, जो ठीक नहीं था। शुक्र और सूर्य आपस में मित्र नहीं हैं, शत्रु हैं। तो अब सूर्य जब अपने नक्षत्र में जाएंगे तो अच्छा परिणाम देंगे। शनि वक्री हो जाएंगे इसी दिन, तो शनि के जो थोड़े बहुत धीमे परिणाम आएंगे उनके विषय में मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो डाल रखा है स्पेसिफिकली शनि के वक्री होने पर क्या असर होगा इस विषय में। 13 तारीख को शुक्र वक्री हो जाएंगे तो शुक्र का भी बहुत ज़्यादा बुरा परिणाम नहीं होने वाला, क्योंकि शुक्र स्वग्रही होकर वक्री हो रहे हैं और इसको साथ रहेगा शुक्र को बुध का, तो शुक्र बुध मित्र हैं। जब किसी घर में एक मित्र के साथ कुछ बुरा हो रहा होता है तो दूसरा उसका अच्छा मित्र अगर साथ में रहे तो उसका बुरा होने नहीं देता। यही होगा शुक्र और बुध के साथ में। इसी दिन बुध उदित भी हो जाएंगे तो बुध पावरफुल हो जाएंगे। चौदह तारीख को मासिक कालाष्टमी है। इस दिन गुरु वक्री हो रहे हैं। अब आप कहेंगे कि गुरु वक्री होकर कुछ बुरा असर डालने वाले हैं। जी नहीं, नीच के थे गुरु, अब धीमे धीमे तीस जून तक वो खसकेंगे अपनी स्वराशि के तरफ, धनु राशि के तरफ, और जो बुरा असर दे रहे थे अब धीमे धीमे अच्छा असर देंगे और आपके किस घर में बैठे हैं उसका असर देंगे वो। इसी दिन सूर्य वृषभ में प्रवेश कर जाएंगे शाम पाँच बज के सोलह मिनट पर, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया खबर नहीं है, क्योंकि शुक्र को अस्त करने में सूर्य जो है वो कारागर साबित होते हैं और सूर्य शुक्र का तेज थोड़ा बहुत निस्तेज करेंगे। हालांकि बुध जो हैं वो कमान को संभाले रहेंगे, बुधादित्य योग भी बनेगा। पंद्रह तारीख को अगस्ती लोप है और इसके साथ ही इस घटनाओं का ब्यौरा खत्म हुआ। आइए चलिए जानते हैं मेष से लेके मीन राशि तक प्रभाव, इतनी सारी ग्रहों की उलाढाल। ये राशि भविष्य लग्न के अनुसार है। मेष राशि, आपके लग्न का स्वामी तो मंगल चला गया है लाभ में और आपको पहले से ज़्यादा आश्वस्त, आक्रामक, साहसी बनाता है। शनि के दशम में वक्री हो जाने से थोड़ा बहुत कार्यों की चिंता रहेगी, आपको स्लो हो जाएंगे कार्य। गुरु के वक्री होने से आप पहले से ज़्यादा बेटर फील करेंगे अपने आने वाले दिनों के प्रति, और शुक्र के वक्री होने से आप हो सकते हैं अपने परिवार को और पैसे को लेकर थोड़ा बहुत चिंतित। अब ये पैसा जो है संभाल लीजिए, क्योंकि है सपोर्ट परिवार वालों का आपको, और आपको बेचैन कौन करेगा, आपके खुद के विचार। तो अपने विचारों से परेशान मत होइए, मेडिटेशन कीजिए और महालक्ष्मी की आराधना कीजिए गुरुवार के दिन। आपके लिए एक और बात, आपके प्रेम संबंध अगर बिगड़े थे तो अब सुधरना शुरू हो जाएंगे। वृषभ राशि, आपके लग्न में शुक्र, बुध और सूर्य आ जाएंगे। याद रखें शुक्र और बुध मित्र हैं तो आपको थोड़ा बहुत जो परेशानी होगी सूर्य और वक्री होने के कारण उससे निजात दिलवाएंगे, सपोर्ट करेंगे, माइंड फ्रेश रहेगा, अपनी तबीयत को संभालिएगा। और स्त्रियों में अगर माहवारी वगैरह से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उसको संभालिएगा, प्रैक्टिकल रहिएगा, महालक्ष्मी की पूजा करते रहिएगा। मंगल शनि के साथ से निकल चुके हैं तो अब आपको अपने ज़मीन जायदाद से रिलेटेड जो डिसीजंस हैं उनको अभी टाल देना है थोड़े दिनों तक, और अपने पिता की तबीयत का ध्यान रखना है। आपके भाग्यों से रिलेटेड कोई आपके डिसीजंस हैं उनको भी अभी स्थगित कीजिए। हालांकि आपकी तबीयत के जो चिंता विषय आपको बने हुए थे उसके लिए आपको अच्छे मार्ग मिल जाएंगे। मिथुन राशि, आपके लग्न का स्वामी द्वादश में है, फिर भी अपने मित्रों के साथ है, इसलिए अब पहले से बेहतर स्थिति है। सूर्य के कृतिका नक्षत्र में आने से आपको माइंड को जो परेशानी थी उससे काफ़ी आप रिलैक्स हो जाएंगे। और गुरु के सप्तम में पीछे चलने के राह पर निकले वो, तो उससे आपकी जो लोअर बॉडी में जो प्रॉब्लम थी, आ, मतलब पेट से नीचे, वो सॉर्टेड होना शुरू हो जाएगी। शनि वक्री हैं, फिर भी थोड़ा बहुत अपनी तबीयत का ध्यान रख के प्रैक्टिकल रहिएगा, एक्सरसाइज, योग, मेडिटेशन करते रहिएगा। पहले का सा पैसे का प्रेशर और पहले का सा विरोधियों का असर अब नहीं रहेगा, लेकिन फिर भी शुक्र थोड़े बहुत कमज़ोर होंगे तो बच्चों की तबीयत का ध्यान रखिएगा। कर्क राशि, आपके लग्न का स्वामी जो है वो तो ढाई ढाई दिन में बदलता रहता है। अभी धनु में रहेंगे तो आते पाँच दिन आपको थोड़ी सावधानी, मैं तो कहूँगी सातों दिन, ये हफ्ता भर आपको पानी ज़्यादा पीना है और सावधानी बरतनी है, चंद्रमा को देखना है, शिव जी के जाप करने हैं और थोड़ा बहुत जो आपको घरेलू परेशानियां हैं उसको ध्यान रखिए कि कलह कलेश करके आपकी परेशानी दूर नहीं होगी, इससे बढ़ेगी और गलत सोच भी आपकी परेशानी खराब करेगी। आप कीजिए महामृत्युंजय के जाप और जो पैसा आपको माँ के सपोर्ट से, अपने सपोर्ट से जैसे भी मिल रहा है उसको संभालिए और उड़ाइए मत। दूसरी बात, आपको आपके छोटे भाई बहनों की जो तकलीफ़ें थी उनसे निजात मिलेगी और आपका पहले से ज़्यादा उत्साह तो बढ़ेगा, लेकिन नेगेटिविटी की ओर ये उत्साह मत बढ़ाइएगा। सिंह राशि, आपके लग्न का स्वामी अब कृतिका नक्षत्र में जाकर चौदह पंद्रह तारीख तक तो रिलैक्स रहेगा, लेकिन उसके बाद सूर्य जो है शुक्र के घर में प्रवेश कर जाएगा, जिससे आपको थोड़ी बहुत बेचैनी हो सकती है। और हालांकि आप आश्वस्त रहेंगे अपने कॉन्फिडेंस को लेकर, अपने स्वभाव को लेकर, वो ठीक है, लेकिन आपको अपने काम अपने स्वभाव के कारण डोमिनेशन करके बिगाड़ने नहीं है। और पिता की तबीयत का ध्यान, व्यवसाय में ध्यान देना है, क्योंकि व्यवसाय कुछ न कुछ करके जुगाड़ करेगा, आपके कुछ काम होते रहेंगे, पैसे आते रहेंगे। शनि के वक्री होने से आपको अपने विवाहित जीवन में कलह क्लेश से बचना है और मंगल यही इंगित करते हैं कि आपके विवाहित जीवन में जो कलह क्लेश है उससे बचिए और अपनी स्थितियां बिगाड़िए मत, और उससे क्या होगा, ध्यान उधर बढ़ जाएगा और काम आपका बिगड़ जाएगा।
वक्री गुरु आपको फिर भी सूझबूझ देने वाले हैं, तो इस सूझबूझ को काम में लाइए और अपने सारे काम सुधार लीजिए, अपनी तबीयत भी सुधार लीजिए। कन्या राशि, आपके लग्न का स्वामी स्वस्थ है, बेटर है, बुधादित्य योग बनाता है, शुक्र बुध साथ में है, तो कार्य के विषय में, अपने आप के विषय में और साथ में अपने प्रेम संबंधों के विषय में, खर्चों के विषय में बेहतर सोचते हैं आप। लेकिन आपसे निवेदन है कि अगर कुछ काम बनते हैं तो उनको सामने से मत बोलिए कि मैं नहीं करूंगा या मैं नहीं करूंगी, और डिसीजंस गलत नहीं होने चाहिए। अभी फिर से आपकी माँ की तबीयत और घर के हालात सुधरने लगेंगे धीमे धीमे, तो उनको भी ध्यान दीजिएगा कि कैसे उनकी तरफ ध्यान देना है और उनको तकलीफ से बाहर निकालना है। अपने बच्चों का भी ध्यान दीजिएगा और उनकी पढ़ाई, अपनी पढ़ाई, अध्ययन, इनमें कितनी रुकावटें प्रैक्टिकली दूर कर सकते हैं आप, और ना हो तो आप कर सकते हैं शिव जी की आराधना। तुला राशि, तुला राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी अभी स्वस्थ था लेकिन अष्टम में था, वहाँ गए सूर्य, तो अपनी तबीयत संभाले, लेकिन फिर भी आप करके महालक्ष्मी की या दुर्गा माँ की आराधना अपने स्वास्थ्य को अच्छा रख सकते हैं। आपके अब पहले के से उत्साह उमंग लौटने लगे, तो आप तबीयत खराब होने के बावजूद कोशिश करेंगे कि मैं काम करूं, तबीयत ना बिगड़े, इसलिए प्रैक्टिकल हो जाइए। खान पीने पे ध्यान दीजिए, मैं तो कहूँगी मीठा ज़्यादा मत खाइए। और इन दिनों अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई महामारी से रिलेटेड, खासकर स्त्रियों को, तो उनको अपनी तबीयत का ध्यान रखना है, रेस्ट करना है। शनि के वक्री होने से आपको अपने डिसीजंस लेने में थोड़ी दिक्कतें या विलंब हो सकता है, तो डिसीजन पावर को अच्छा रखिएगा, क्योंकि मंगल भी पहले से पंचम में बैठे हुए हैं। हालांकि वो पैसों के विषय में सही डिसीजन दिलवाते हैं और इसमें आपके वैवाहिक जीवन का बहुत रोल है, लेकिन फिर भी आपको हर प्रकार से सचेत रहने की हिदायत देती हूँ मैं। अभी आपकी ढैया चल रही थी आपकी और मिथुन राशि की, तो ढैया का प्रभाव कम होगा आपके ऊपर। वृश्चिक राशि, एक बात बता दूं, आपके लग्न के स्वामी अब चतुर्थ में हैं, तो पहले से ज़्यादा आप बेटर सोच पाएंगे अपने काम के विषय में, लेकिन पूर्णतया नहीं। तो पहले से बेटर तो हुई है स्थिति, मानसिक आपकी स्थिति, और आगे भी और बेटर होगी। परिवार के विषय में बेहतर सोचेंगे। अब थोड़ा वाणी में ओज आया, परिवार से रिलेट किए हैं आप, और थोड़ा बहुत अपना पेट को संभालिए। बाकी तो आपको विवाहित जीवन से जो सपोर्ट है वो बना रहेगा, लेकिन उनकी तबीयत संभालना भी ज़रूरी, क्योंकि वो ही सपोर्ट करके आपको, आप धन को कमा पा रहे हैं और आपके व्यवसाय में जो आपके पार्टनर्स हैं वो भी आपको सपोर्ट कर रहे हैं।
इन दिनों प्रेम संबंधों में बिगाड़ ना आए, इसलिए स्पेस दे दीजिए और खर्चों को कंट्रोल में रखें। धनु राशि, आपके लग्न भाव का स्वामी जो है गुरु द्वितीय में जाकर वक्री होके फिर आपकी ओर आया, तो याद रखें कि आपको जो साढ़े साती का जो प्रभाव था वो भी कम होगा और आपका बेहतर कॉन्फिडेंस जो है वो भी गेन होना शुरू हो जाएगा। परिवार से जो कलह क्लेश है उससे बचना है और अपने छोटे भाई बहनों के साथ कलह क्लेश भी नहीं करना है। आपके यात्राएं तो टली हुई, यात्राएं तो होनी नहीं है, लेकिन फिर भी घर बैठे जो काम हो रहे हैं उनको बनाइए ज़रूर, उनको आप आगे ले जा सकते हैं। आपके एक बात बता दूं कि विरोधी सक्रिय थे जो अब नहीं रहेंगे और कुछ न कुछ आप जुगाड़ कर ही लेंगे अपने बैंकिंग रिलेटेड काम, पैसों के काम, आपकी तबीयत, इन सब चीज़ों से रिलेटेड। आपके व्यवसाय में अभी बहुत ज़्यादा उन्नति तो नहीं, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकती हूँ कि पहले से फिर भी सोच बेटर होने के कारण आप अपने विषय में बेहतर सोच पाएंगे। मकर राशि, लग्न में बैठकर गुरु शनि, गुरु ने खासकर घमासान मचाई थी, पहले मंगल भी थे, अब मंगल निकल चुके हैं, लेकिन आपने अपनी तबीयत को संभाला थोड़ा बहुत। अब आपके ही लग्न के स्वामी वक्री हो रहे हैं, तो एक्सरसाइज, योग, मेडिटेशन रेगुलर रखिए, शिव जी की आराधना, दुर्गा माँ की आराधना रेगुलर रखिए, काली की आराधना कर सकते हैं। और अभी फ़िलहाल वक्त है सही डिसीजंस लेने का, आगे चल के क्या करना है, तबीयत के लिए, बच्चों के लिए, दिन कैसे बिताने चाहिए, लॉकडाउन में कैसे रहना चाहिए, सब आपको अपने बच्चों को भी ट्रेनिंग देनी है और दे पाएंगे आप। गलत अगर आपका माइंड चलता है या बेचैनी या किसी प्रकार की नर्वसनेस होती है तो आप कीजिए महाकाली की आराधना। पैसों के विषय में अभी थोड़ा रुक जाइए, स्थिति बहुत ज़्यादा अनुकूल नहीं है, तो भी आपके कुछ न कुछ छिटपुट लाभ तो कहीं ना कहीं से आपका जुगाड़ कर ही देंगे। कुंभ राशि, आपके लग्न में बैठा मंगल और ऊपर से शनि वक्री। मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये कि सबसे पहले खाना पीना ठीक कर दीजिए। गलत खाने पीने से तबीयत बिगड़ सकती है। अपने अगर कोई आपको कोई ऐसे कोई भी ब्लड के विकार हैं तो उन पर कंट्रोल कीजिए। और शनि के वक्री होने से अगर आपके प्रेम संबंधों में स्पेस देना पड़े तो दे दीजिए, थोड़े दिन की बात है, फिर तो सब ठीक हो ही जाएगा। गुरु के आने से पिछली तरफ आपको पैसों की उम्मीदें बढ़ेंगी और धीमे धीमे आप रिकवर कर पाओगे।
आपके परिवार में या घर में या माता से रिलेटेड अब आपको बहुत ज़्यादा टेंशन थी, उससे थोड़ी मुक्ति मिली है। लोग सपोर्ट कर रहे हैं आपके साथ, आपका दूसरे भी जो घर के लोग हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं। और बड़े दिनों से जब से राहु आराध्य नक्षत्र में गया है, मैं आपसे लगातार विनती कर रही हूँ कि आप जो हैं व्यसनों में मत पड़िएगा और अपने बच्चों को भी व्यसनों में मत पड़ने दीजिएगा। कार्य के विषय में अभी बहुत ज़्यादा ज़ोर से सोचना ठीक नहीं, बिकॉज़ बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं, लेकिन फिर भी स्थिति आप संभाल पाएंगे और आप ही की सूझबूझ है जो आप स्थिति को संभालेंगे। आप लीफी वेजिटेबल्स और कृष्ण की आराधना शुरू रखिए, आपकी बुद्धि में चालना रहेगी। मीन राशि, मीन राशि से रिलेटेड अब पहले से कई परेशानियां कम होने चली और आप बेहतर सोच पाएंगे अब अपने कार्य के विषय में। लेकिन अभी इनकम नहीं है और इनकम को बनाने के लिए आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा और स्ट्रगल के लिए रेडी रहिए। आपके जो विवाहित जीवन में परेशानी थी वो भी कम हो जाएगी और घरेलू परेशानियां भी अब 21 तारीख के बाद कम होंगी, अभी नहीं। फिर भी आपको फिर भी सपोर्ट करते हैं आपके व्यवसाय के लोग, आपके घरेलू लोग, और जो थोड़ा बहुत आपको घर वालों से परेशानी है या दिक्कतें हैं वो आते महीने डेढ़ महीने में ठीक हो जाएंगी। आपको लगातार शिव जी की आराधना करनी चाहिए, खूब सारा पानी पीना चाहिए, लिक्विड्स चीज़ें ज़्यादा पीनी चाहिए। अभी शनि के साथ चंद्रमा रहेगा या आते दो ढाई दिन के बाद में, तो माइंड अगर परेशान हुआ तो आप करते रहिए शिव जी के जाप। आप किसी भी कठिनाई में रेस्ट कीजिए, आराम कीजिए, तो आपकी कई सारी कठिनाइयाँ निपट जाएंगी। और दो ढाई दिन के जो चंद्रमा आते हैं उनमें जब नक्षत्रों के हिसाब से जो नक्षत्र सूट नहीं करता तो कई सारी परेशानियां बस उस दिन के लिए ही आती हैं, आगे पीछे नहीं आती, इसलिए बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। अब आप अपने कार्यों के विषय में धीमे धीमे सोच सकते हैं फिर से, लेकिन बहुत ज़्यादा आक्रामक स्वरूप से नहीं, लेकिन पहले से ज़्यादा बेहतर स्थिति अब आपकी होनी धीमे धीमे शुरू हो जाएगी। मैं kaamini khanna बता रही थी, मेष से लेके मीन राशि तक का राशि भविष्य। Beauty with Astrology का नारा है, पौधे लगाएं, व्यवसाय बढ़ाएं। लॉकडाउन में घर के बड़े बूढ़ों को तंग ना करें, इससे आपके राहु केतु शनि बिगड़ जाते हैं और उनका आशीर्वाद लेना आपका परम धर्म है। और दूसरी बात, उनका ध्यान भी रखिए क्योंकि उनको बाहर नहीं निकलना और आपको भी नहीं निकलना है। एक दूसरी बात और कि पोल्यूशन घटाएं, पर्यावरण की स्थिति को अच्छा करें और बुध की स्थिति अपने आप ठीक होगी तो फेफड़ों से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम जो इन दिनों चल रही है, सांस वगैरह की, ज़ुकाम की, वो सब ठीक होने के रास्ते पर लग जाएगी। अगर आप करते रहें ग्रीन चीज़ों को फॉलो, हरी सब्जियां खाएं, हरे कपड़े पहनें, तो परेशानियों से दूर रहेंगे आप। God bless you, take care and good bye. फिर मिलूंगी इसी तरह साप्ताहिक राशि भविष्य लेकर। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।